बिहार आज के समय में अपराध में पहले नंबर पर है और बिहार का विकास का पहिया रुका हुआ है। तो जब तक माननीय मुख्यमंत्री जी को सत्ता से उखाड़ कर नहीं फेंकेंगे चिराग पासवान, तब तक चैन से बैठने वाले नहीं हैं इस बिहार में।
एक सवाल और है।
चिराग पासवान का असर था प्रशांत भाई कि वहां पर जीत का अंतर कम हो गया और संभवतः अगर चिराग पासवान वहां पर दो से तीन दिन का प्रचार कर दिए होते, कैंप कर दिए होते, तो यह सीट संभवतः एनडीए के खाते में भी होती। कि जनता दल यूनाइटेड के जो प्रत्याशी हैं वह धूल चाटेंगे। अभी प्रचार
एक जगह हम पढ़े कि चिराग पासवान खाली बढ़िया दाढ़ी सेट करवा लेते हैं और जाकर ऐसे ऐसे करते हैं, होता है आता उनसे कुछ नहीं है, मतलब दिखावा है सब।
आप कभी पूछते हैं बिहार के मुख्यमंत्री से कि आप अपना आंख का ऑपरेशन दिल्ली जाकर क्यों कराते हैं?
अच्छा।
बिहार में जो हजारों जो मोतियाबिंद का ऑपरेशन करवाते हैं उनका आंख निकल जाता है, आंख की रोशनी निकल जाती है। आप क्यों नहीं पूछते हैं कि आरा में नौ दिन में नौ हत्या हुई और खास करके दलित परिवार के बच्चे थे, वहां चिराग पासवान जाने का काम किए, पदमार्च किए और जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा। जिलाधिकारी वही हैं जो अपने सीनियर को लिखते हैं कि यहां पर कानून नाम का कोई चीज नहीं है, आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है कानून, लगातार हत्या हो रही है। प्रशांत जी, मुकेश सहनी जी अभी नीतीश कुमार जी के बी टीम के तरह काम कर रहे हैं। ये जीतने से ज्यादा ये तय करना चाहते हैं कि यह सीट भाजपा हारती है कि नहीं हारती है।
कि भाजपा हारे।
तो देखिए, जो वहां पर भूमिहार समाज के लोग हैं कुर्नी में, वो भी तो देखेंगे कि जो ढोल पीटते हैं कि हम आपके समाज से एक प्रत्याशी दिए हैं, तो कहीं आपके समाज में सेंध तो नहीं लगा रहे हैं।
हम्म।
चेहरा जो पूरे देश भर में चिराग पासवान के रूप में भारतीय जनता पार्टी को मिल जाएगा, एक दलित चेहरा जिसका फायदा आप गुजरात के भी चुनाव में उठा सकते हैं, दिल्ली के एमसीडी चुनाव में उठा सकते हैं और देश के वो तमाम राज्य जहां विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं, तो एक दलित चेहरा तो भारतीय जनता पार्टी के पास मिल जाएगा जिसके लाखों दीवाने हैं। और खास करके दलित समाज में तो प्रशांत जी हैं ही। बिहार से लगातार जो गरीब तबका है वो पलायन कर रहा है लगातार, वो कभी कश्मीर में गोली खाता है, कभी दिल्ली में पिटाता है, कभी महाराष्ट्र में भैया जी कह के ताना सुनता है। तो लगातार माइग्रेट जो आपके बिहार के लोग हो रहे हैं उसके लिए जिम्मेवार ये वर्तमान में जो सत्रह साल से मुख्यमंत्री हैं और जो पूर्व में काम किए हैं, बत्तीस साल से बिहार के विकास का पहिया जो है ना प्रशांत भाई, वह रुका हुआ है। प्रशांत जी, आपने पूछने का प्रयास किया है कि आपने पहली कलम में कहा था कि दस लाख युवाओं को रोजगार देंगे, कहां गया वो कलमों, वो कलम कहां रखे हैं जिस कलम से आपने यह दावा किया था?
आप तो ऑलरेडी जो भारतीय जनता पार्टी के समय में जो वैकेंसी निकली, जिसका एग्जाम हुआ और जिसकी नियुक्ति हुई, उस वही नियुक्ति पत्र आप बांट रहे हैं। इवेंट जो इतना जो टैक्स पेयर के पैसा को जो आपने बर्बाद किया और पूरे बिहार को जो आपने शर्मसार किया, उसका जवाब कौन देगा और कौन पूछेगा?
चंदन सिंह ने हमसे दावा किया था कि आप गोपालगंज और मोकामा के चुनाव के परिणाम के बाद हमसे मिलिएगा और तब आपको मालूम पड़ेगा कि चिराग पासवान कितने बड़े फैक्टर हैं। हम वादा किए थे कि चुनाव के बाद मिलेंगे, परिणाम के बाद मिलेंगे और वादे के मुताबिक हम हाजिर हैं। लेकिन ये बिहार है, यहाँ पर कभी भी किसी भी विधायक की विधायिका विधायकी जा सकती है, क्योंकि साहब ने कोई झालमेल करके बिल ही गलत पेश कर दिया था और उसके बाद जब अपन आज मिल रहे हैं तो कुढ़नी में भी उपचुनाव है। चिराग पासवान का जादू मोकामा में काहे नहीं चला, कुढ़नी में क्या चलेगा? और पूर्व प्रवक्ता चंदन सिंह जो लगातार इस बात के पैरोकार रहे हैं कि चिराग बहुत बड़े फैक्टर हैं, तो मोकामा में काहे फेल हो गए? पहले हम सही शुरुआत करना चाहते हैं।
प्रशांत भाई, मोकामा में चिराग पासवान का जो जलवा दिखा, वो जलवा दिखा, नहीं नहीं, जलवा दिखा कि मोकामा में आज तक इतना बड़ा रोड शो किसी राजनेता ने करके नहीं दिखाया।
क्या दिखा? मतलब हीरोइन हीरोइन है, जलवा दिखा उनको। हाँ।
एक विहंगम दृश्य था प्रशांत भाई। और जो अनंत सिंह की जीत पैंतीस हजार चालीस हजार से हुआ करती थी, और उनकी पत्नी का यह दावा इस चुनाव में भी था कि अनंत सिंह के भी रिकॉर्ड को वो तोड़ कर दिखाएंगी।
हम्म। हम्म।
कहां वो दावा चला गया? कितने से जीत हुई? आधे से भी कम पर आकर सिमट गए, पंद्रह सोलह हजार से जीत हुई। तो ये तो चिराग पासवान का असर था प्रशांत भाई कि वहां पर जीत का अंतर कम हो गया। और संभवतः अगर चिराग पासवान वहां पर दो से तीन दिन का प्रचार कर दिए होते, कैंप कर दिए होते, तो यह सीट संभवतः एनडीए के खाते में भी होती।
तो क्या ये बात भाजपा वाले एकदम गौर से सुने कि जल्दी अपना ले उनको?
नहीं नहीं, अपना चुके हैं। अब
ऑफिशियली बोल नहीं रहे हैं, मंत्री पद दे नहीं रहे हैं, कैसे अपना लिए हैं?
चिराग पासवान बहुत बड़ा चेहरा बिहार और देश की राजनीति में बन चुके हैं। और आप याद रखिए कि बिहार में गठबंधन लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास और भारतीय जनता पार्टी के बीच में होगी या है, लेकिन एक चेहरा जो पूरे देश भर में चिराग पासवान के रूप में भारतीय जनता पार्टी को मिल जाएगा, एक दलित चेहरा जिसका फायदा आप गुजरात के भी चुनाव में उठा सकते हैं, दिल्ली के एमसीडी चुनाव में उठा सकते हैं और देश के वो तमाम राज्य जहां विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं, तो एक दलित चेहरा तो भारतीय जनता पार्टी के पास मिल जाएगा जिसके लाखों दीवाने हैं। और खास करके दलित समाज में तो प्रशांत जी हैं ही, जो यूथ वोटर हैं वह चिराग पासवान के तो दीवाने हैं ही, लेकिन स्वर्ण समाज में, अति पिछड़ा में और अल्पसंख्यक समाज में तो बहुआयत में पाए जाते हैं। ये तो सोशल मीडिया उठाकर आप देखिए, मुझे कहने की जरूरत है।
आप इतने दीवाने क्यों हैं चिराग पासवान के चंदन जी?
देखिए प्रशांत जी, अब हम तो लोजपा में शुरू से लेकर अंत तक रह गए और कुछ ऐसी बात थी जिससे कुछ समय के लिए अलग हो गए, लेकिन भाजपाई जो रहता है वो भाजपाई रहता है और लोजपाई जो रहता है वो लोजपाई रहता है। समय आने पर जो पार्टी की बात जिस भी प्लेटफॉर्म पर अगर मजबूती से रखनी होगी, चूंकि देखिए चिराग पासवान तो मेरे आदर्श रहे ही हैं, एक यूथ लीडर हैं, और जिस समय पार्टी टूटी उस समय तय करने में एक सेकंड भी नहीं लगा प्रशांत जी कि किधर राजनीति करनी है। तो एक बेहतर बिहार, विकसित बिहार और बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का सोच हम लोग रखते हैं, क्योंकि इसी बिहार में पले बड़े जन्मे हैं, तो चाहते हैं कि कुछ यहाँ पर ऐसा विकास हो जो हम लोग भी बाहर अगर जाएं तो बता सकें कि नहीं हमारे बिहार में भी ये चीज़ है। अभी तो आपके बिहार से लगातार जो गरीब तबका है वो पलायन कर रहा है लगातार, वो कभी कश्मीर में गोली खाता है, कभी दिल्ली में पिटाता है, कभी महाराष्ट्र में भैया जी कह के ताना सुनता है। तो लगातार माइग्रेट जो आपके बिहार के लोग हो रहे हैं उसके लिए जिम्मेवार ये वर्तमान में जो सत्रह साल से मुख्यमंत्री हैं और जो पूर्व में काम किए हैं, बत्तीस साल से बिहार के विकास का पहिया जो है ना प्रशांत भाई, वह रुका हुआ है। अपवाद में आप एक अलग हैं कि आप उधर पढ़े और इधर चले आए, ये बहुत जिगरा वाली बात होती है।
ये बताइए चंदन जी, कुढ़नी पर लौटते हैं। खबरें चली कि चिराग पासवान की पार्टी ने कुढ़नी में चुनाव लड़ा था, 1800 या 2000 के मार्जिन से आप लोग 10 साल पहले हारे थे और खबरें चली कि भाजपा ये सीट चिराग को देगी। माहौल बन गया पूरा कि चलिए अब तो एकदम चिराग को भाव दे रही है भाजपा। उसके बाद देखिए कि ठेंगा पकड़ा दिया गया आप लोग को, आप लोग ऐसे ही चिल्ला रहे हैं।
नहीं देखिए, एनडीए में जब श्री चिराग पासवान ने यह अनाउंस कर दिया कि एनडीए का जो भी प्रत्याशी होगा उसको तन मन धन से मदद किया जाएगा, तो अब भारतीय जनता पार्टी के यहाँ प्रत्याशी हैं, ये भी पिछले चुनाव में बहुत कम वोट से हारे थे। 2010 में लोजपा वहाँ से लड़ी थी और डेढ़ हज़ार के तकरीबन वोट से हारी थी।
हम्म।
तो कुढ़नी जो विधानसभा चुनाव है, यहाँ तकरीबन पच्चीस हज़ार के लगभग कहा जाता है कि पासवान वोटर भी हैं। और चिराग पासवान जब एक बार कह देते हैं कि हमको वोट एनडीए को ही दिलाना है, देना है, जिताना है, तो सभी समाज के लोग लग जाते हैं। हमको लगता है कि बहुत आराम से भारतीय जनता पार्टी वहां से जीतेगी। अगर आपको याद होगा 2020 बिहार विधानसभा में चिराग पासवान जी अकेले चुनाव लड़े और अपने अकेले दम पर जनता दल यूनाइटेड को बिहार के तीसरे स्थान पर पहुंचा दिया।
हम्म।
इनके 43 या 41 विधायक ही जीत पाए।
हम्म।
तो कुढ़नी उपचुनाव में भी यही नज़ारा देखने को मिलेगा कि जनता दल यूनाइटेड के जो प्रत्याशी हैं वह धूल चाटेंगे। अभी प्रचार,
एक जगह हम पढ़े कि चिराग पासवान खाली बढ़िया दाढ़ी सेट करवा लेते हैं और जाकर ऐसे ऐसे करते हैं, होता आता उनसे कुछ नहीं है, मतलब दिखावा है सब।
आप कभी पूछते हैं बिहार के मुख्यमंत्री से कि आप अपना आंख का ऑपरेशन दिल्ली जाकर क्यों कराते हैं?
अच्छा।
बिहार में जो हजारों जो मोतियाबिंद का ऑपरेशन करवाते हैं उनका आंख निकल जाता है, आंख की रोशनी निकल जाती है, आप क्यों नहीं पूछते हैं? जब गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र के नाम पर एक ढोंग रचा जाता है और बिहार के बेरोजगारों का उपहास उड़ाया जाता है, उस समय आप क्यों नहीं पूछते हैं कि आप 2019 में वैकेंसी निकालते हैं, एग्जाम लेते हैं, ट्रेनिंग कराते हैं और 6-7 महीना, करीब 10 महीना का आप सैलरी भी देते हैं और उसके बाद उन्हीं सब कर्मचारियों को आप कहते हैं कि आपको आकर गांधी मैदान में नियुक्ति पत्र लेना होगा और खबरदार अगर किसी भी मीडिया के कैमरे के सामने आप दिखाई दें देंगे तो आपकी नौकरी खतरे में पड़ जाएगी। प्रशांत जी, आपने पूछने का प्रयास किया है कि आपने पहली कलम में कहा था कि 10 लाख युवाओं को रोजगार देंगे, कहाँ गया वो कलमों, वो कलम कहाँ रखे हैं जिस कलम से आपने यह दावा किया था? आप तो ऑलरेडी जो भारतीय जनता पार्टी के समय में जो वैकेंसी निकली, जिसका एग्जाम हुआ और जिसकी नियुक्ति हुई, उस वही नियुक्ति पत्र आप बांट रहे हैं। इवेंट जो इतना जो टैक्स पेयर के पैसा को जो आपने बर्बाद किया और पूरे बिहार को जो आपने शर्मसार किया, उसका जवाब कौन देगा और कौन पूछेगा? कौन पूछेगा प्रशांत भाई? तो चिराग पासवान सत्ता में नहीं है, ये जमुई से मात्र एक सांसद हैं और पार्टी जिस समय टूटी उस समय से बिहार के एक एक पंचायत में अगर कोई घूमने का काम किया है और जहरीली शराब से दलित महादलित, वही दलित महादलित जिसके बारे में माननीय मुख्यमंत्री जी कहे थे कि महादलित परिवार का अगर कोई बेटा मरेगा तो एक सरकारी नौकरी और जमीन दी जाएगी, जबकि जब वह जहरीली शराब से मरा प्रशांत जी, तो उसके घर में तो आप उसके परिवार और बाल बच्चा को निकाल कर और ताला मारने का काम किए, उसी घर में चिराग पासवान जाकर आंसू पोंछने का काम किए। तो चिराग पासवान अभी बिहार में विपक्ष की भूमिका में हैं और अगर कोई मुख्य विपक्ष की भूमिका अगर कोई निर्वहन कर रहा है और सरकार से अगर सवाल पूछ रहा है तो वो चिराग पासवान है। आप तो अभी देखे होंगे कि आरा में 9 दिन में 9 हत्या हुई और खास करके दलित परिवार के बच्चे थे, वहां चिराग पासवान जाने का काम किए, पदमार्च किए और जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा। जिलाधिकारी वही हैं जो अपने सीनियर को लिखते हैं कि यहां पर कानून नाम का कोई चीज नहीं है, आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है कानून, लगातार हत्या हो रही है प्रशांत जी इस बिहार में। और ये प्रशासन के लोग एफआईआर लिखने तक का काम नहीं करते हैं। क्यों? इसलिए कि यह डाटा अपने आप में है जो हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी या देश के अन्य पॉलिटिकल पार्टी के हाथ में आ जाएगा, जिसमें माननीय मुख्यमंत्री जी दिखाते हैं कि हम चौथे नंबर पे हैं। बिहार आज के समय में अपराध में पहले नंबर पर है और बिहार का विकास का पहिया रुका हुआ है। तो जब तक माननीय मुख्यमंत्री जी को सत्ता से उखाड़ कर नहीं फेंकेंगे चिराग पासवान, तब तक चैन से बैठने वाले नहीं हैं इस बिहार में।
एक सवाल और है, मुकेश सहनी से आप लोगों को क्या दिक्कत है? मुकेश सहनी के साथ इफ्तार पार्टी से निकले थे चिराग और दोनों आदमी गाड़ी में हाथ में हाथ जुड़ाकर बैठे थे। अभी कहा जा रहा है कि कुढ़नी में दो ही आदमी असली प्लेयर है, एगो मुकेश सहनी है, एगो चिराग पासवान है। मुकेश सहनी अगर कन्वर्ट करा देंगे तो भाजपा हार जाएगी और चिराग पासवान कन्वर्ट करा देंगे तो भाजपा जीत जाएगी।
लेकिन दुर्भाग्य से मुकेश सहनी जी अभी नीतीश कुमार जी के बी टीम के तरह काम कर रहे हैं। ये जीतने से ज़्यादा ये तय करना चाहते हैं कि यह सीट भाजपा हारती है कि नहीं हारती है।
कि भाजपा हारे।
तो देखिए, जो वहां पर भूमिहार समाज के लोग हैं कुढ़नी में, वो भी तो देखेंगे कि जो ढोल पीटते हैं कि हम आपके समाज से एक प्रत्याशी दिए हैं, तो कहीं आपके समाज में सेंध तो नहीं लगा रहे हैं।
हम्म।
आप अगर गौर करेंगे तो मुकेश सहनी जी फूलन देवी का लगाए हुए हैं मूर्ति, कर्पूरी ठाकुर जी का लगाए हुए हैं, लेकिन भूमिहार समाज से किसी का नहीं लगाए हैं। तो भूमिहार समाज सिर्फ मतलब कह देने से या प्रत्याशी दे देने से अगर वोट दे देता। अच्छा ये बताइए कि किसी का बच्चा अगर उसके जांग पे अगर सुसु पोटी कर देगा तो क्या वो जो पिता होगा वो जांग काट के अलग कर देगा अपना, या हाथ काट के अलग कर देगा? अरे भारतीय जनता पार्टी परिवार है, अगर इस परिवार से अगर एनडीए परिवार है, अगर इस परिवार से अगर किसी को कम बेसी कुछ हुआ है तो क्या मतलब वो दे देगा उसको वोट? और भारतीय जनता पार्टी वहां पर डंके की चोट पर जीतेगी। प्रशांत जी, इस बिहार में जो कुशासन रूपी जो सरकार चल रही है, मतलब आप समझ लीजिए जंगल राज पार्ट टू या एडवांस जंगल राज आप कह लीजिए, वो चल रहा है। अपराध है, भ्रष्टाचार है, बैंक डकैती है, रेप है, कई तरह के अपराध एक साथ चल रहे हैं। देखिए, कोर्ट की टिप्पणी आती है कि यह बिहार जो है मादक पदार्थ का एपिसेंटर बन चुका है। यहाँ जो आपने शराबबंदी की और शराबबंदी करने के बाद जिस तरीके से यहाँ पर एक अपराध पनपा है, यह सरकार के कंट्रोल के बाहर है। प्रशांत जी,
आप लोग कब तक पिछलग्गू बने रहेंगे भाजपा के?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास है, यह सहयोगी है।
इसलिए सामान वामान फेंक दिया घर और निकला के।
पिछलग नहीं, नहीं ठीक है। देखिए, वह एक व्यक्तिगत चीज हो सकता है। चिराग पासवान सिर्फ बारह जनपद से नहीं जाने जाते हैं। चिराग पासवान की पहचान सिर्फ ये नहीं है कि वह स्वर्गीय रामविलास पासवान के पुत्र हैं। चिराग पासवान ने धरातल पर उतरकर अपने आप को साबित किया है। बिहार की महान जनता के सामने 2020 में 25 लाख मत लाए, तो कहीं ना कहीं जनता का आशीर्वाद इनके साथ है और लगातार घूमते हैं प्रशांत जी। मैं तो मतलब इनके एनर्जी का कायल हूँ कि जितना इनमें बिहार में तरक्की करने और कुछ अच्छा करने की इच्छा शक्ति है। हम लोग तो आदर्श मानते हैं चिराग जी को, जितना ही मेहनत करते हैं तो अच्छे लीडर हैं। एक मौके की तलाश है, सही समय पे अगर सही मौका मिलेगा, अगर भारतीय जनता पार्टी साथ में है, जिसके पास संख्या बल है और चिराग पासवान वो चेहरा हैं जो सबको स्वीकार, हर तबका हर समाज को स्वीकार हैं, तो एक आने वाले समय में कुछ बड़ा खेल हो सकता है।
चलिए, ये चंदन सिंह थे। बाकी नेताओं का काम है अपना अपना पक्ष रखना, आपका काम है उनको सुनना और अपनी प्रतिक्रिया देना। कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप क्या सोचते हैं। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।